नमस्कार साथ जो आज हम बात करेंगे वे कनेडा जी हाँ वे कनेडा में पी आर सब को मिलेगा सर्थ क्या है सर्थ देख लो वे इस गनेडा की वेपसाइट पर कैल्कुलेटर होता है जिसको टेस्ट रिजर्ट बोल सकते हैं उस पर अपना रिजर्ट देखो अगर आपको मोबाइल पर भर सकते हैं, क्या अनुबब मुझे है, वो हो सकता, आपको नहीं हो, आपको, वो मुझे नहीं है, तो इस पर हम डिटेल से बात करेंगे, जैसे जैसे मैं वरूमाफ उसको आप भी बरके, और फिर समिट कर सकते हैं, आपको कितना बारा सो में से कितने अंग आपके आते हैं, जिसमें हाइस्ट, एक्जामपल के तोर पे समझो के भी इस केल्कुलेटर फॉरम जो है, वो बारा सो अंगों का होता है, जैसे आपका एक्जाम होता है, टोपर कौन है, मेरिट कौन है, जैसे पूरी स्कूल में तोर के अदार फिकने ऩचे इस में अपके आप्र अप सरवी करेंगे sto शुरुआत कर लेते हैं, यहां पर हम सर्फ करेंगे, इसमें आप भी अपने मोबाैल में सर्फ कर सकते हैं, C.R.S. इतना लिखोगे तो आपके सामने open हो जाएगा ठीक है जी अब इसमें आप चाहो तो हिंदी में खोल सकते हैं चाहिए इंग्लिस में खोल सकते हैं हम यहाँ पे इसको हिंदी में open करेंगे ताकि हर आत्मी को आराम से समझ में आजाए और मुझे भी आजाए तो यह देख सकते हैं साथ यह फाइल open हो चुकी है इसको हम कैलकुलेशन करें इसको हिंदी में कर लेते हैं ताकि हराम से आपको भी समझ में आजाए आप देख सकते हैं यह ओरिजिनल बागिदार कनेडा का स्थाई निवासी है तो आप इसमें लिख सकते हैं अगर आपकी वाइफ कनेडा की है तो आप लिख सकते हैं यह फिर लिख सकते हैं नहीं आपकी अपकी इजुकेशन सेलेक्ट में इसमें ऑप्चन है, इसमें पुछा है electrodes डिपलोमा, आपके पास है यां अपने देर कनेड़े से बाहर किया तो उसके पास आपके पास पॉर्स में किसी अनुमती दाजिन, सी के से से सर्टिफिकेट होना चाहिए, education इसमें यह भर सकते हैं आपकी जो भी education है उसमें आप भर सकते हैं मेरे पास दो डिग्री हैं तो मैं दो डिग्री वाला इसमें option कर देता हूँ क्योंकि एक B.A. हो गया एक L.L.B. हो गया दो डिग्री हो गई आपके परिक्ष्या प्रणाम दो वर्ष से कम पुराने है यानि आपकी जो भी exam है उसको दो साल से ज्यादा टाइम हो गया होगा तो आप उसमें लिख सकते हैं यह और नहीं हुआ तो भी आप नो कर सकते हैं आगे इसमें पूछा है क्या आपने पहली अदिगारिक बासा के कौन सी बासा की प्रिक्ष्या डी prise दी थी तो इसमें आप लिख सकते हैं या फिर इसमें परसके हैं इंगिलिस का आपका स्कोर क्या है बोलना इंगलिस आपकी कितने परचेंट आती है इतनी या तो मैं बर लेकिन समझ में आना नहीं आना वह यह अलग बात है यह सुनने की भरदी आ पढ़ना इंगलीस आप पढ़ना कितनी जानते हैं तो पढ़ने की लिए तो 70-75, यानि 7.5 परशेंट के लगबग आप इसमें भर सकते हो, बाकि आपको अगर इंगलिस पूरी आती है, अंडर्ड में चांडर्ड तो आप अंडर्ड भी भर सकते हैं, लिखना, आप इंगलिस में भी या लिखने में तो हाथ वैसे ही तंग है, तो इसमें आप यह लि है, आपने कोई अन्य एक्जाम दिया है किसी बासा में, तो वो दो वर्स से पुराने नहीं हो नीची है, तो इसमें अपन क्या करेंगे, कोई नहीं है, एक वर्स से कम है, यानि अपने को अनबव नहीं है, अगर आप कनेडा रह चुके हैं, तो आप भर सकते हैं, दो साल, वर्सों का विदेशी कार ये कुसल अनबव है, आप मालों कनेडा अभी कनेडा पियार के लिए अपलाई कर रहे हैं, यहां पे आपने जैसे दुबई, कतर, मसकत, किसी भी देश में गए हैं, दो चार, पांस साल, दस साल रहे हैं, तो आप अनबव भर सकते हैं, अब मुझ पास तो नहीं है, तो नहीं बरेंगे, अगर आपके पास है, तो आप इसमें यस कर सकते हैं, और आपके पास सरम यानि सरम बाजार पर वाव अंकलन ये आउसे को तो समर्थित बेद नोकरी परस्ताव है, यानि आपके पास वहां कनेडा से रिलेटेड कोई ओफर आया, अपने पास तो नहीं है, मेरे पास तो नो करूंगा इसमें, आपके पास है, तो आप यस कर सकते हैं, आप या आपके पती, पतनी, या कोमन लाव पार्टनर ये थी आपके साथ कनेडा जाएंगे, वो कम से कम एक भाई बेंद कनेडा में रह रहा हूँ, जो अस्ताई नाग पास तर है, कनेडा की डिग्री है, डिपलोमा अर्जित किया है, या पिर कहां का है, पांस वर्सों में अजेंसी का होना चाहिए, तो इसमें सलेक्ट हम करेंगे, आपकी वाईफ है, उनकी एज्यूकेशन कितनी है, हाई स्कूल है, मादे में डिपलोमा है, किसी विस्यों व पर देंगे इसमें, अब आपकी स्कूर की गरना करें, तो आप स्कूर की गरना करने के लिए इस पर हम क्लिक करेंगे, अब यह देख लो, यह रिजल्ट, अब आपका रिजल्ट आपका सामने है, आपका प्रणाम, अब देख सकते हैं, रेंकिंग सिस्टम फार्मुलर चार इमेल आजएगा आप इसमें देख सकते हैं आपको यह स्कोर मिला है शिक्षा में 119 है राजबासा यानि मेरा तो लगबग 9 था वई 9 9 9 9 सब में 9 था तो इसमें कनेडा से रिलेटेड ज्यादा पुछा था तो लास्ट में अगर अन्वो की बात करें तो यह देख लो वह अत पर कुछ अन्वो है उन लोगों को पियार लेने में बहुत ज़्यादा असानी होती है अब मेरा हम तो इंडिया से बाहर किसी देश में जोब नहीं किया कुछ किया ही नहीं तो 1200 में से मात तरह 309 नंबर आये हैं और आप एकिन मानों वह एक्सप्रेस इंट्री में 1200 में से 1000 से उपर जिनका नंबर आएगा एक हजार नंबर जैसे एक्जाम होती है सरकार कराती है मेरिट आता है ना सेन मैं बस बारा सो में से ग्यारा सो अगर आगए तो आपका नंबर आ सकता है क्यूंकि कनेड़ा रहने वाले पब्लिक लाखों में इंडिया की बात नहीं है और भी ते नेक्स पूडियो में से जानका रिकिसाथ जेहिंक जेवारत